Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि do auxiliary verb को इंग्लिश लैंग्वेज में कैसे यूज़ करना है, किस तरीके से उसको यूज़ किया जाता है, do auxiliary verb के फॉर्म्स क्या-क्या होते हैं और इंग्लिश लैंग्वेज पर कमांड हासिल करने के लिए हमें do auxiliary verb को समझना क्यों ज़रूरी है। ये जो वीडियो सीरीज़ है उसमें हम auxiliary verbs को समझने की कोशिश कर रहे हैं और अगर आप पूरी वीडियो सीरीज़ देखना चाहते हैं तो लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज की जो वीडियो है इसे हम डू के फॉर्म से शुरू करेंगे, यानी हम पहले देखेंगे कि do auxiliary verb के कौन-कौन से फॉर्म्स होते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि चार्ट में do auxiliary verbs के फॉर्म लिखे हुए और जो डू के फॉर्म्स होते हैं वो है do, does, did, doing and done. अब हम देखेंगे कि इन फॉर्म्स को हम कब कब और कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए यूज़ करते हैं। तो पहले हम देखेंगे कि प्रेजेंट टेंस के लिए, यानी अगर हमारा टेंस प्रेजेंट टेंस हो तो हम डू के कौन से फॉर्म यूज़ करेंगे और कौन से सब्जेक्ट के लिए यूज़ करेंगे। तो अगर सब्जेक्ट हमारा आई हो, यू हो या प्लूरल नाउन हो या प्लूरल प्रोनाउन हो तो हम प्रेजेंट टेंस में डू का फॉर्म यूज़ करेंगे डू, यानी इसकी बेसिक फॉर्म यूज़ करेंगे। और अगर प्रेजेंट टेंस हो और सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन हो या थर्ड पर्सन का सिंगुलर प्रोनाउन हो तो हम डू का फॉर्म यूज़ करेंगे डज, यानी एस या ई एस वाला फॉर्म यूज़ करेंगे। और अगर पास्ट टेंस हो तो हम डू का एक ही फॉर्म यूज़ करेंगे, वो है डिड, यानी सब्जेक्ट कोई भी हो पास्ट टेंस में हम डू का did form he use करेंगे। लास्ट जो दो फॉर्म है वो है doing और done. तो doing प्रेजेंट पार्टिसिपल है, यानी वर्ब का आईएनजी फॉर्म है और ये हम कॉमनली यूज़ करते हैं, यानी हर टेंस और हर सब्जेक्ट के लिए कॉमनली यूज़ किया जाता है। और done पास्ट पार्टिसिपल है, यानी इसका थर्ड फॉर्म है और इसको भी हम कॉमनली यूज़ करते हैं, यानी हर टेंस और हर सब्जेक्ट के लिए इसे यूज़ किया जाता है। तो ये थे डू के फॉर्म्स। अब हम देखेंगे कि डू की इंपॉर्टेंस क्या है। तो डू एक प्राइमरी auxiliary verb है और प्राइमरी auxiliary verb वो वर्ब्स होते हैं कि जो के सेंटेंस में बिना किसी मेन वर्ब के आ सकते हैं। तो जब प्राइमरी auxiliary verbs होते हैं तो वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं और डू को इंग्लिश लैंग्वेज में कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। और do verb को मेन वर्ब के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और auxiliary verb के तौर पर भी इंग्लिश में इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर हमें इंग्लिश लैंग्वेज पे कमांड हासिल करना है, english speaking अच्छी करना है और इंग्लिश लैंग्वेज को अच्छे तरीके से बोलना, पढ़ना और लिखना हमें आना चाहिए, तो हमें auxiliary verbs जितने भी आते हैं तो उनको ऊपर भी हमको कमांड हासिल होना चाहिए। और डू भी एक प्राइमरी auxiliary है, तो इसलिए उसको भी समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए आज की वीडियो को आप लोग गौर से देखिए और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश कीजिए। तो पहले हम देखेंगे कि डू अगर auxiliary verb के तौर पर आता है तो उसके क्या यूजेज होते हैं। तो पहला जो यूजेज है वो है टू चेंज द मूड, यानी सेंटेंस के मूड को चेंज करने के लिए। मूड क्या होता है तो इसका मैं एक्सप्लेन पहली वीडियो में कर चुका हूँ। यानी हमारा सेंटेंस अगर पॉजिटिव सेंटेंस है तो उसको इंटरोगेटिव या नेगेटिव सेंटेंस बनाने में auxiliary verb मदद करते हैं और डू का भी एक प्राइमरी या पहला इस्तेमाल यही है।
तो पहला जो इस्तेमाल है वो है to make the question forms और interrogative sentences of present simple tense और पास्ट सिंपल टेंस। यानी प्रेजेंट सिंपल टेंस और पास्ट सिंपल टेंस के जो सेंटेंसेस होंगे तो उनके पॉजिटिव सेंटेंस को एक इंट्रोगेटिव या क्वेश्चन वाले सेंटेंस में बदलने में हमें do auxiliary verb मदद करता है। कैसे, तो उसे एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं और पहले हम देखेंगे प्रेजेंट सिंपल टेंस की एग्जाम्पल्स। तो प्रेजेंट सिंपल टेंस का जो पहला सेंटेंस है वो है she goes to market every day, कि वो हर दिन मार्केट जाती है। तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है, एक असर्टिव सेंटेंस है जिसमें हम एक बात बता रहे हैं। और अगर इसी सेंटेंस को हमें एक क्वेश्चन फॉर्म में चेंज करना हो, एक इंटरोगेटिव सेंटेंस में चेंज करना हो, तो हम सेंटेंस बनाएंगे does she go to market every day, क्या वो हर दिन बाजार जाती है। तो यहाँ पे हमने does auxiliary verb की हेल्प ली है इस सेंटेंस को इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाने में। और सेकंड एग्जाम्पल है the players work really hard to win the match, के प्लेयर्स मैच जीतने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है, असर्टिव सेंटेंस है, इसमें हम एक बात बता रहे हैं। और इसी सेंटेंस को अगर हमें इंट्रोगेटिव सेंटेंस में चेंज करना हो तो हम do auxiliary verb की मदद लेंगे और सेंटेंस बनेगा हमारा do the players really work hard to win the match. तो यहाँ पे हम do auxiliary verb की मदद ले रहे हैं और सेंटेंस हमारा पॉजिटिव से इंट्रोगेटिव या क्वेश्चन वाला सेंटेंस बन जा रहा है। और अब हम देखेंगे पास्ट सिंपल टेंस की एग्जांपल्स। तो पहला जो एग्जांपल है वो है how did you celebrate your birthday, या तुमने अपना बर्थडे कैसे सेलिब्रेट किया। तो ये पास्ट टेंस के मुतालिक एक पास्ट टेंस से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। तो इसमें हम क्वेश्चन बनाने के लिए did auxiliary verb की मदद ले रहे हैं, क्योंकि did जो है तो वो पास्ट के लिए यूज़ होता है। और सेकंड एग्जाम्पल है when did he send you the message, कि उसने तुम्हें कब मैसेज भेजा। तो ये भी पास्ट टेंस से रिलेटेड एक सेंटेंस है और इसमें हम क्वेश्चन बनाने के लिए did auxiliary verb की हेल्प ले रहे हैं, क्योंकि did past tense के लिए आता है और ये हर तरह के सब्जेक्ट के लिए कॉमनली यूज़ किया जाता है। सेकंड यूजेज है to make the negative forms और नेगेटिव सेंटेंसेस of present simple and past simple tense, के प्रेजेंट सिंपल टेंस और पास्ट सिंपल टेंस के सेंटेंसेस को नेगेटिव फॉर्म में या नेगेटिव सेंटेंसेस में चेंज करने के लिए भी हम do auxiliary verb की मदद लेते हैं। पहले हम एग्जाम्पल देखेंगे प्रेजेंट सिंपल टेंस की। तो पहली एग्जाम्पल है कि I eat rice every day, कि मैं हर दिन राइस खाता हूँ या चावल खाता हूँ। तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है और अगर हमें इसे नेगेटिव सेंटेंस में चेंज करना होगा तो हम do auxiliary verb की मदद लेंगे और सेंटेंस बनेगा I don't eat rice every day, कि मैं हर दिन राइस नहीं खाता। तो यहाँ पे हमने एक पॉजिटिव सेंटेंस को नेगेटिव सेंटेंस में चेंज किया और इसमें हमने do auxiliary verb की मदद ली है। सेकंड सेंटेंस है she replies to the message immediately, कि वो मैसेजेस को इमीडिएटली फ़ौरन ही रिप्लाई करती है।
तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है, असर्टिव सेंटेंस है और इस सेंटेंस को जब हमें मूड चेंज करना हो, इसको पॉजिटिव से नेगेटिव में चेंज करना होगा तो हम do auxiliary verb की मदद लेंगे। तो सेंटेंस बनेगा she doesn't reply to the messages immediately, कि वो मैसेजेस को फ़ौरन ही इमीडिएटली रिप्लाई नहीं करती है। तो यहाँ पे हमने शी के लिए Does का यूज़ किया है क्योंकि जब हम फॉर्म्स को समझ रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन का सिंगुलर प्रोनाउन हो तो उसके लिए भी हम Does auxiliary verb का यूज़ करते हैं, यानी Do का जो फॉर्म यूज़ करेंगे तो वो है Does. और पास्ट टेंस की एग्जांपल्स है कि he cried a lot when he heard the news, कि उसने बहुत ज़्यादा रोया जब उसने न्यूज़ को सुना। तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है, इसको हमें नेगेटिव सेंटेंस में अगर चेंज करना होगा तो हम इसमें did auxiliary verb की मदद लेंगे, यानी Do का जो फॉर्म यूज़ करेंगे वह है did, क्योंकि हम पास्ट टेंस में यूज़ कर रहे हैं। तो सेंटेंस बनेगा he did not cry when he heard the news, के उसने नहीं रोया जब उसने न्यूज़ को सुना। तो यहाँ पे हम एक पॉजिटिव सेंटेंस को नेगेटिव में चेंज कर रहे हैं, तो इसके लिए हम did का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये पास्ट टेंस से रिलेटेड है और did जो फॉर्म है तो वो कॉमनली यूज़ किया जाता है। सेकंड एग्जाम्पल है I enjoyed the party, कि मैंने पार्टी इंजॉय की। तो ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है और इसको हमें जब नेगेटिव सेंटेंस बनाना होगा तो हम Do का जो फॉर्म यूज़ करेंगे वो है did और सेंटेंस बनेगा I did not enjoy the party, कि मैंने पार्टी इंजॉय नहीं की। तो यहाँ पे हम did का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि did कॉमनली यूज़ किया जाता है, यानी किसी भी सब्जेक्ट के लिए यूज़ किया जा सकता है और ये पास्ट टेंस के लिए ही आता है। थर्ड जो यूजेज है वो है to make the negative forms of a command, कि किसी भी कमांड यानी इंपरेटिव सेंटेंस, किसी भी हुक्म वाले और आदेश वाले सेंटेंस का जब नेगेटिव फॉर्म बनाना होगा तो उसके लिए भी हम do auxiliary verb का यूज़ करेंगे। तो पहली एग्जांपल है call me after eleven o'clock, कि मुझे 11 बजे के बाद में कॉल करो। तो इस सेंटेंस में हम देख रहे हैं कि एक पॉजिटिव कमांड है, किसी को हम हुक्म दे रहे हैं और जब इसी सेंटेंस का हमें जब नेगेटिव सेंटेंस बनाना होगा तो हम उसमें do auxiliary verb का यूज़ करेंगे और सेंटेंस बनेगा don't call me after eleven o'clock, कि मुझे 11 बजे के बाद में कॉल मत करो। तो एक पॉजिटिव कमांड सेंटेंस को जब हम नेगेटिव में चेंज कर रहे हैं तो उसके लिए भी हम do auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं। सेकेंड एग्जाम्पल है रन, यानी भागो, और जब इसको हमें नेगेटिव कमांड बनाना होगा, नेगेटिव सेंटेंस बनाना होगा तो हम सेंटेंस बनाएंगे Do not run या डोंट रन। तो इसमें भी हम Do का यूज़ कर रहे हैं एक पॉजिटिव कमांड को नेगेटिव कमांड में चेंज करने के लिए। Do auxiliary verb का जो चौथा यूजेज है वो है to avoid repeating a main verb, के एक मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए। यानी हमारे सेंटेंस में ऐसा होता है कि हम कभी-कभी एक ही वर्ब को बार-बार रिपीट करना पड़ता है, तो उस रिपीटेशन से बचने के लिए भी हम do auxiliary verb का यूज़ करते हैं। अब कहाँ कहाँ पे यूज़ करेंगे, यानी कहाँ कहाँ पे हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए do auxiliary verb का यूज़ करेंगे, तो वो यहाँ पर आ रहे हैं। तो हम एक एक को देखेंगे। तो पहली जो जगह है वो है इन एडिशंस, यानी जब हम एक सेंटेंस के साथ में जब दूसरा सेंटेंस जोड़ रहे हो तो उसमें भी हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचना चाहेंगे, तो उसके लिए हम do auxiliary verb का यूज़ करेंगे। आइए इसको एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है कि my son enjoys watching cartoons and so do I, कि मेरा सन, मेरा बेटा कार्टून देखना एंजॉय करता है और मैं भी, यानी मैं भी इंजॉय करता हूँ। तो यहाँ पे माई सन के साथ में हमने already enjoy main verb use कर लिया है, लेकिन जो अगला सेंटेंस है सो Do I में हमें मेन वर्ब को रिपीट नहीं करना था, रिपीट करने से हमें बचना था, तो इसलिए हम यहाँ पे मेन वर्ब की बजाय do auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं। और सेकंड एग्जाम्पल है she likes to dance and so does her sister, कि वो डांस करना पसंद करती है और उसकी सिस्टर भी, उसकी बहन भी। तो यहाँ पे पहले जो सेंटेंस है उसमें हमने लाइक मेन वर्ब का यूज़ किया है और उसके साथ में हम जो एक सेंटेंस ऐड कर रहे हैं वो है सो Does हर सिस्टर। यहाँ पे हम Does जो है तो लाइक मेन वर्ब की जगह पर यूज़ कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे लाइक मेन वर्ब को रिपीट करने से बचना चाहते थे, इसलिए हमने do auxiliary verb का यूज़ किया है। और Does इसलिए हमने लाया यहाँ पे क्योंकि सिस्टर एक सिंगुलर नाउन है। दूसरी जगह जहाँ पर हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए do auxiliary verb का यूज़ करते हैं वो है शॉर्ट आंसर, यानी हमें जब शॉर्ट में आंसर देना होगा तो हम मेन वर्ब की बजाय do auxiliary verb का यूज़ करेंगे। यहाँ पे हम पहले क्वेश्चन के जरिए इसकी एग्जांपल देखेंगे और पहला क्वेश्चन है कि did you meet my brother yesterday, कि क्या तुम कल मेरे भाई से मिले थे। तो अगर उसका हमें शॉर्ट आंसर देना होगा तो हम कहेंगे कि यस I did, कि हाँ। I did का मतलब ये है कि हाँ मैं मिला था, यस I met. लेकिन हम यहाँ पे मीट मेन वर्ब है उसको रिपीट करने से बचना चाहते थे, इसलिए हमने मीट मेन वर्ब का यूज़ नहीं किया, बल्कि उसकी जगह Do का जो फॉर्म लेकर आए वो है did, क्योंकि हम पास्ट टेंस से रिलेटेड बात कर रहे हैं। और सेकंड एग्जाम्पल है कि does he go to school every day, क्या वो हर दिन स्कूल जाता है। तो इसका हमें शॉर्ट आंसर देना होगा तो हम कहेंगे कि यस he Does, कि हाँ वो जाता है। तो इस क्वेश्चन के शॉर्ट आंसर में हम मेन वर्ब का यूज़ नहीं कर रहे, बल्कि मेन वर्ब की जगह पे Do का जो फॉर्म यूज़ कर रहे हैं वो है Does, क्योंकि ही एक थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन है। और इस आंसर में हमें मेन वर्ब को रिपीट करने से बचना था, इसलिए हमने गो की जगह पे Does का यूज़ किया है। और तीसरी जगह जहां पर हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए do auxiliary verb का यूज़ करते हैं वो है कमांड्स, यानी हुक्म वाले सेंटेंसेस में। जैसे फर्स्ट एग्जांपल है कि I warn you to not play with fire, don't do it. मैंने तुम्हें खबरदार किया था, मैंने तुम्हें वार्न किया था कि आग से मत खेलो, don't do it मत करो, यानी मत करो का मतलब ये है कि मत खेलो। और जो पहला सेंटेंस है तो उसमें हम प्ले मेन वर्ब को ऑलरेडी ला चुके हैं, और जो दूसरा सेंटेंस है don't do it में हम इस मेन वर्ब को रिपीट करना नहीं चाहते थे, तो इसलिए हमने उसकी जगह पे do auxiliary verb का लेकर आए। और सेकंड एग्जांपल है hey team leaders want you to prepare the report so do it now, कि सुनो हे टीम लीडर चाहता है कि तुम रिपोर्ट को तैयार करो, सो do it now तो करो, यानी करो का मतलब ये है कि अभी तैयार करो। तो यहाँ पे हम पहले सेंटेंस में देख रहे हैं कि हमने प्रिपेयर मेन वर्ब को लेकर आ गए, लेकिन दूसरा जो सेंटेंस है उसमें हम कमांड दे रहे हैं, और कमांड देने के लिए हम मेन वर्ब को रिपीट नहीं कर रहे बल्कि do auxiliary verb को लेकर आ रहे हैं। और चौथी जगह जहां पर हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए do auxiliary verb का यूज़ करते हैं वो है क्वेश्चन टैग्स।
और पहली इसकी एग्जांपल है कि you really like ice cream don't you, कि तुम आइसक्रीम को बहुत पसंद करते हो, डोंट you, क्या नहीं। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन टैग में देख रहे हैं कि हम पहले सेंटेंस में मेन वर्ब लाइक को ला चुके हैं और क्वेश्चन टैग में हमें मेन वर्ब को रिपीट करने से बचना था, इसलिए हम मेन वर्ब को लेकर नहीं आ रहे, बल्कि हम उसकी जगह पे डोंट या do auxiliary verb को लेकर आ रहे हैं। सेकंड एग्जाम्पल है कि John did not attend the class, did he, कि जॉन ने क्लास अटेंड नहीं की, क्या की थी। तो यहाँ पर हम पहले सेंटेंस में देख रहे हैं कि हम अटेंड मेन वर्ब को ला चुके हैं और इसके क्वेश्चन टैग में हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचना चाहते थे, तो इसीलिए हमने अटेंड की जगह पर did auxiliary verb का फॉर्म लेकर आया है। और नेक्स्ट जो यूजेज है जहाँ पर हम मेन वर्ब को रिपीट करने से बचने के लिए do auxiliary verb का यूज़ करते हैं वो है इन कंपैरिजन, यानी जब हम दो लोगों के दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन कर रहे हो। उसकी पहली एग्जाम्पल है कि she sings better than I do, कि वो मुझसे ज़्यादा अच्छा गाती है। तो यहाँ पर शी और आई के बीच में कंपैरिजन हो रहा है और शी के साथ में हम पहले ही मेन वर्ब को ला चुके हैं, तो इसीलिए हम जो दूसरा सेंटेंस है तो उसमें मेन वर्ब यानी सिंग को रिपीट करने से बचना चाहते थे, तो इसीलिए हमने उसकी जगह पर डू का यूज़ किया है। और सेकंड एग्जाम्पल है कि I run faster than he does, कि मैं उससे ज़्यादा तेज़ भागता हूँ। तो यहाँ पे आई और ही के बीच में कंपेरिजन हो रहा है और आई के साथ में हम ऑलरेडी मेन वर्ब रन ला चुके हैं और इसे हम रिपीट करने से बचना चाहते थे, तो इसलिए हमने डू का जो फॉर्म लेकर आया हुआ है Does, क्योंकि प्रेजेंट टेंस में हम ही के साथ में डू का जो फॉर्म यूज़ करेंगे वो है Does. और डू के एक auxiliary verb के तौर पर जो चौथा यूजेज है वो है टू एम्फेसाइज, यानी जब हमारे सेंटेंसेस में हमें जोर डालना हो, जब हम कोई बात शिद्दत से कहना चाहते हो तो हम do auxiliary verb का यूज़ करेंगे। कैसे, तो इसे एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। सो फर्स्ट जो सेंटेंस है वो है she does go to school every day but today she isn't feeling well, कि वो हर दिन बिल्कुल स्कूल जाती है। इस बात में हम जोर डालने के लिए कि वो स्कूल जाती है, हम Does auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं कि she does go to school every day, कि हाँ वो बिल्कुल हर दिन स्कूल जाती है, but today she isn't feeling well, कि लेकिन आज उसे अच्छा नहीं लग रहा है। तो हम सामने वाले को इस बात का यकीन दिलाना चाहते हैं कि वो हर दिन स्कूल जाती है, तो इसीलिए हमने एक सिंपल सेंटेंस नहीं यूज़ किया, बल्कि हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कि she does go to school every day, कि वो हर दिन स्कूल बिल्कुल जाती है। तो अपने सेंटेंस में जोर डालने के लिए, शिद्दत से कहने के लिए भी हम do auxiliary verb का यूज़ करते हैं। और सेकंड जो एग्जांपल है वो है please do allow me to complete my sentence, कि प्लीज़ मुझे अपना सेंटेंस कंप्लीट करने दो। यानी अगर आप दो, दो लोगों के बीच में बात हो रही है और कोई एक दूसरे को अपना सेंटेंस कंप्लीट नहीं करने दे रहा है, उसकी बात बीच बीच में काट दे रहा है, तो वो उसको इस तरह कह सकते हैं कि please do allow me to complete my sentence, कि मुझे मेरा सेंटेंस कंप्लीट करने दो। तो इस सेंटेंस में हम जोर डाल रहे हैं और शिद्दत पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसलिए हम do auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं।
अब हम देखेंगे कि डू एक मेन वर्ब के तौर पर आता है तो उसके क्या यूजेज होते हैं। इस वीडियो के शुरू में हमने ये जान लिया था कि डू एक auxiliary verb के तौर पर भी यूज़ होता है और एक मेन वर्ब के तौर पर भी यूज़ होता है। जब वो मेन वर्ब के तौर पर यूज़ होगा तो उसके जो यूजेज होंगे तो वो दूसरे किसी मेन वर्ब की तरह ही होंगे और उसके जो फॉर्म्स भी है तो वो भी किसी मेन वर्ब की तरह ही आएंगे। तो डू अगर मेन वर्ब के तौर पर सेंटेंस में आता है तो उसके क्या यूजेज होते हैं उसे देखते हैं। तो पहला जो यूजेज है वो है do as a main verb is use to express these meanings, कि डू जब मेन वर्ब के तौर पर आता है तो इन सब मीनिंग्स को बताने के लिए आता है। और वो मीनिंग्स कौन कौन सी है, तो पहला है कैरी आउट, परफॉर्म, फिक्स और प्रोवाइड। यानी किसी काम को करना, किसी काम को अंजाम देना, फिक्स करना, प्रोवाइड करना, तो इन सब मीनिंग में डू एक मेन वर्ब के तौर पर आता है। और पहले इसकी एग्जांपल है कि I am doing my homework, कि मैं अपना होमवर्क कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हम एक काम कर रहे हैं, कैरी आउट कर रहे हैं और उसको बताने के लिए हम डू एक मेन वर्ब के तौर पर ला रहे हैं। और सेकंड एग्जांपल है कि you do the dishes, I will take the trash out, कि तुम डिशेस करो, यानी तुम डिशेस को फिक्स करो, डिशेस जो है, बर्तन जो है गंदे जो है तो उसको साफ करो, मैं ट्रैश कचरे को बाहर फेंकूंगा। तो यहाँ पर हम किसी को कोई चीज़ फिक्स करने के लिए कह रहे हैं, यानी डिशेस जो गंदी हो गई थी तो उसको फिक्स करो, यानी उसको धोकर साफ कर दो, तो उसके लिए कह रहे हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पे डू को मेन वर्ब के तौर पर ला रहे हैं। डू का एक मेन वर्ब के तौर पर सेकंड यूजेज है वो है टू टेल द बिहेवियर, किसी बिहेवियर को बताने के लिए, किसी के बर्ताव और आदत को बताने के लिए। इसकी एग्जाम्पल है कि every time he gets nervous he does something foolish, कि जब कभी वो नर्वस होता है तो वो कोई बेवकूफ़ी वाली चीज़ें करता है। तो यहाँ पे हम उसके बिहेवियर को बता रहे हैं, ही के बिहेवियर को बता रहे हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पे डू एक मेन वर्ब के तौर पर ला रहे हैं। डू का मेन वर्ब के तौर पर जो थर्ड यूजेज है वो है to tell the plan, plan के बारे में बात करने के लिए। उसकी एग्जाम्पल है कि what are you doing next Sunday, अगले संडे तुम क्या कर रहे हो। तो यहाँ पर हम किसी से उसके प्लान के बारे में पूछ रहे हैं, प्लान के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पे डू को ला रहे हैं, डू एक मेन वर्ब के तौर पर आ रहा है। वीडियो के एंड में आपको एक चीज़ नोट करना है कि when we use do as a main verb we use another auxiliary verb to make negative और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, कि जब हम डू को एक मेन वर्ब के तौर पर यूज़ करते हैं तो हम दूसरे auxiliary verb को लाते हैं सेंटेंस में नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए। इस बात को हम और अच्छे तरीके से एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। तो पहली जो एग्जाम्पल है वह है व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रहे हो। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डू एक मेन वर्ब के तौर पर आ रहा है और उसके हम I N G form या प्रेजेंट पार्टिसिपल यूज़ कर रहे हैं डूइंग, और इस सेंटेंस में हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, तो इसमें हम आर auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं।
और दूसरी एग्जांपल है कि why didn't he do it, उसने उसे क्यों नहीं किया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डू एक मेन वर्ब के तौर पर आ रहा है और इस सेंटेंस को हमें एक इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना था, क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाना था, तो इसीलिए हमने यहाँ पे did auxiliary verb का यूज़ किया क्योंकि पास्ट टेंस के बारे में बात हो रही है। और साथ ही साथ इस सेंटेंस में हम देख रहे हैं कि ये नेगेटिव सेंटेंस भी है, यानी इसमें क्वेश्चन भी है और एक नेगेटिव सेंटेंस भी, नेगेटिव मीनिंग भी है और क्वेश्चन भी है। तो दोनों यूजेज के लिए यहाँ पे did auxiliary verb का यूज़ किया है। थर्ड एग्जाम्पल है he doesn't do exercise in the evening, कि वो शाम में एक्सरसाइज नहीं करता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि डू एक मेन वर्ब के तौर पर आ रहा है और इस सेंटेंस को हमें नेगेटिव सेंटेंस बनाना था, तो इसीलिए हम उसके साथ में डजन या डज auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं। और फोर्थ एग्जाम्पल है कि have you ever done anything illegal, कि क्या तुमने कभी कोई इलीगल चीज़ की थी। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डू के साथ में हम have auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है और इसमें हम have auxiliary verb का यूज़ कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि अगर डू एक मेन वर्ब के तौर पर आएगा तो उसके साथ में एक दूसरा auxiliary verb लगेगा, यानी एक ही सेंटेंस में डू भी आएगा और दूसरा कोई auxiliary verb भी आएगा। तो आप इन सेंटेंसेस को गौर से देखिए और इनकी प्रैक्टिस करने की भी कोशिश कीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो की मदद से आप लोगों ने डू के जितने भी फॉर्म्स है उसको समझा होगा, डू के एक auxiliary verb के तौर पर क्या-क्या यूजेज हो सकते हैं उसका अच्छे तरीके से समझाऊंगा और ये भी जाना होगा कि डू एक मेन वर्ब के तौर पर आता है तो उसके क्या-क्या यूजेज होते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो की मदद से आप लोगों की इंग्लिश इंप्रूव हुई होगी। अगर फिर भी आप लोगों का कोई डाउट या क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in my next video.